मद्यप्रिदेश के तीन जिलों धार, सिंगरावली एवं गौलियर के गावों में इस्थित प्रधान मंत्री आवास योशना के हिदगराईयों से समवात के लिए साधर अनुरोद करता हूँ सरप्रथम धार चले के सरदारपुर जनपत के ग्राम पंचायत अमचेरा के आदेवासी भिदगराही श्री गुलाब सिंग को माननी प्रधान मंत्री जी से समवात के लिए आमंत्रित करता हूँ इसे समवात करता हूँ कई आफद तो नहीं आई नहीं है खरेच को वारलो अच्छा बताईये कैसे घर बनाया मेरे ज़रा तबेज ज़रा खराब है तो मेरा छोरा बता ही गो नमाज का परधान मुंत्री जी क्या शुमनाम आपका निरो बताईये हमारे गाउं वर सर्दारपुर तेसिल और जिल्ला के सबी गरी और भाई बेनों के वर से हम सबी सुपकाना देते हैं जो उमारे गरी भाई को मकान मिले है उसके सब को तरफ से मैं सुपकाना ही देता हूँ और जो हमारा मकान बना है हल्मा करके उसमें हमारे गरी भाई सबी स्वयोग करते हैं तो उसमें मजदूरी हमारे को नहीं देनी पड़ती है सिरफ सयोग करते हैं ताकि हमारा गरीब भाई का मकान अच्छा बने और जो मजदूरी के पई से बचे उससे कुछ अच्छे और समान ला सके और जो उसमें हमारे भाई जो मिश्टरी है उन्होंने भी बहुत हमारा सयोग करा ताकि हमारे भाई की जो मजदूरी होती है मिश्टरी की वो ज्यादा देना पड़ती है तो उससे ताकि और अच्छा सम्वान लाके और अच्छा मकान बना सकता है आदमी कर लाएं है नहीं हलामाऐं की परंपरा में सिरब आपके गाऊं में हैं कि अगल बगल पने भी है कि सबी जिससे कोई अधिवासी कोई अच्छे से करते हैं कोई थोड़े कम करते हैं उसमीत जो समीमंारा प्रिव़र न्युक्त हमारा तो अच्छे से करते हैं कि इस कभी रोज 20 आ जाते हैं कभी रोज 15 भी आते हैं उन सब को काम आता था क्या काम आप शिक बताते थे या कौन शिखाता था उनको काम जानते थे काम घर बनाने का जो मिस्तरी हमारे भाई थे तो चिक हुए तो तो जो लोकडाउं में बंग था तो सबी घर पर ही थे और जो मद濃 आद मे थे हमारे भाई और बहने हो भी घर परी थे और उनको कोई पैसा नहीं देना पड़ता है कोई बैसे निए वो फिरफ सामकों उनको खाना खिलाते हैं तो खाना में क्या मुर्गा खिलाते हैं क्या हम वो क्या है कि खिच्टी बनाते या फिर मक्का की रोटी और अच्छी सी दाल बनाते हैं बढ़िया और प्याजवाज काटके ने बढ़िया से खिलाते हैं स्याम को अर्चाब वोई खिलाते जो दाहुद वाले खिलाते हैं चलिए देखे बहुत अच्छी बाद आपने बताई कि कैसा बढ़िया रित्रिवाज है कि गाओं के सब लोग मिलकर के जब भी किसी का घर बनता है तो उस काम में सब जुड़ जाते हैं और बहुत ही कम खर्च में सब की टैलेंट का उप्यों करते हुए अच्छे सा अच्छा घर बन जाता है मुझे लगता है कि जीवन को आसान बनाने की भावना कितनी बढ़िया है गाओं में मैं सच मुझ में आपके गाओं के सभी लोगों को बढ़ाई देता हूँ अच्छा ये बताईए कि घर बनाने में खर्च कितना आया और घर कितने समय में पुरा हो पाया क्योंकि मैं देख रहा हूँ आपका घर दितना बड़ा शानदार है जो बनाया है आपने और बढ़िया सा पेंटिंग मेंटिंग भी किया है पेंटिंग भी सब आपी लोगों ने किया है हमारी बच्चियों ने किया जो यह चीत्रवित्र जो हमारे मांड़ना बोलते हैं व्याओं में मांड़ते हैं यह हमारी बच्चियों ने बनाया है और जो हमारे मकान की जो लागते वो एक लाग बिस हजार तो जो प्योम आवास योजना के मिले थे और जो 16,000 रुपे हमारे मद्दूरी मिली थी और कुछ हमने हमारे भायों ने भी हमारे को सयोग करा और जो थोड़े बहुत हमने मद्दूरी करके बचत करी थी वो भी हमने लगाए तो आपके पिताजी को तो और आनद होता होगा कि उनको रहते रहते एक पक्का घर मिल गया बहुत आनद वो कि अभी दो दिन से मिलने के खुशी में दो दिन से थोड़ी तबेद डाउन हो गई हो इत्ते शेहनी पारे कि जब हमारे देश के इत्ते जोड़दा परदान मंत्री जब हमारे को संभूदूत करेंगे तो में खुशी वो रोकनी पाहे इसलिए थोड़ी सब्सक्राइब उनके डाउन हो गई है काई बात आप हमें आशिरवाद दे दीजिए आपके शब्दा नहीं होंगे लेकिन आपके आशिरवाद हमारे लिए बहुत बड़ी पूंजी है गुलाब सिंजी आपको नए घर की बहुत-बहुत मेरी बधाई है और आपके आँख के सामने आपके ओ दूसरी तीसरी पीडी आप देखते होंगे घर में सबके लिए पक्का घर होना है आपके लिए तो सबसे बड़ी खुशी की बात होगी आपने सरकारी योजना और सामाजिक तालमेल की बहतरीन मिसाल हमारे सामने रखी है आपके समाज आपके गाउंवाल को भी इस सम्रिद्ध परंपरा के लिए मेरी तर्म से बहुत-बहुत साधुवाद और यही कारण है कि आपका घर बहुत कम खर्च में और बहुत कम समय में बनकर तयार भी हो गया। सरकार ने भी गरीबों के आवास की इस योजना में एक प्रकार से इसी रित्री का ही समाविश किया है। सरकार की अनेक योजनाओं को जैसे मंडरेगा, सवभाग्य, उजबला, स्वच्य भारत ऐसी अनेक योजनाओं को गरीब के घर के साथ जोड दिया है। ताकि सब की ताकत से गरीब का सपना पूरा हो जाए। तो मेरी तरब से आपको बहुत बहुत शुबकामना हैं, आपके गाउनलों को बहुत शुबकामना हैं, और मेरी तरब से विशेश बधाई हैं, आपने बहुत बढ़िया तरीके से घर बनाया है। बहुत बधाई दे करता हूं मैं आपको दन्यवाद गडेरिया के हिद्गराही श्रीप प्यारेलाल यादव को माननियम प्रधान मंत्री जी से सम्वाद के लिए आमंत्रित करता हूं प्यारेलाल जी सर नमस्कार नमस्कार सर नमस्कार आज आपको पक्का अपना घर मिला है आज आपकी खुशी बहुत वाभाविक है और मैं देख भी रहा हूं आप अपने श्रीमत्री जी के साथ बैटे हैं बड़ा आनंद होता होगा आपको तो जी सर बहुत आनंद है हमको प्यारलाल जी कभी सोचा था कि आपके आएक पक्का अपना घर होगा और आपके सपने पूरे भी होंगे क्योंकि वादे तो आप लोग कई सालों से सुनते आते होंगे सर हमको विश्वास था कि हमको अवस मिलेगा जैसा सब को मिल रहा है सर वह इसा हमको भी मिला हमको विश्वास है कि अवास हमको भी मिल गया तो आज घर का आपका प्रवेश हो रहा है तो खाना क्या पका है आज सर बनमाए है खाना क्या बढ़वाय बताईगे रहा है चावल दाल पूड़ी सब्जी वाँ कुछ मिठा भी बनाया होगा है सर मंगवाय है मिठा मिठा मंगवाली यह हो जी अजब पहले आपका मकान कैसा था और मकान में क्या दिक्राइग तर हमारा मकान कच्चा का था खपड़ेल था आनी तुरफान में खपड़े उड़ जात ता इसलिए बहुत समय स्या था है कि सर हमको अवास मिल गया तो बहुत आनंद आ गया अज़ा आपको यह घर कब स्विकृत हुआ था सर हमारा मकान संदू 2019 में हमको मिला यहने लगवक दिसम्बर मिला कि उस समय तैप हुआ कि अब मिलेगा मकान क्या हुआ सर हमको मकान मिला और लगवक 15 दिन की पहले पूड हो चुका अच्छा अच्छा यहने एक साल पहले मकान बनाने का आपको तैय हो गया और बात में एक साल में आपने इसको आज पूरा कर दिया पंदरा दिन पहले जी तो आपको यह मकान लेने में मैं जड़ा ऐसी बात पूछ रहा हूं बुरा मत मानना और बताते समय संकोच भी मत करना सच बता देना बताएंगे ना जी सर परिशान किया हो दफतरों में बैंक में चक्कर काटने पड़े हो और आप मन को लगा थोड़ा यहार मकान नहीं चाहिए क्या मोदी जी बाते करते कुछ बेकार है सब ऐसा हुआ क्या कभी नए जान सर कभी नहीं हुआ एसा समय समय परकिस्टा हमको मिलती गई और हमको दिक्कत नहीं आई कोई परसान नहीं कunity कोई पैसा नहीं हमसे मागे इसलिए कि आवास हमारा धीरे-धीरे बन गया और अजया मकान बनाते हैं आप पत्ती पत्ती में भी जगडा होता होगा वो कहते है नहीं इधर को बनाओ दरवाजा इधर डालो नहीं सर कभी नहीं जगडा हुआ आप की चलती होगी आप उनकी सुनते दियोगी नहीं सर ऐसा कोई बात नहीं है और हम मकान बनाए और क्या कहते हैं राखडवाला इट लगाए पूछे दो शार आदमी से राखडवाला इट कैसा होता है तो लोग बताए कि मजबूती भी है आपके हाँ तो आप जी इस इलाके में हैं वहाँ तो शायद काफी बड़ी मात्रा में इस प्रकार की इटे मिलती है न जी सर मिलती है यहां प्लांट है हमारे गाउं में और यह इटे तो बड़ी मजबूत भी होती है सस्ती भी होती है जी सर इसलिए हम मगवाए उसको अज जी सर पढ़ा रहे हैं, अभी क्या पढ़ाते हैं बच्चों को, सर अभी तो स्कूल बंद है लागडाउन की चलते, ने ने वो तो चीक है, लेकिन पढ़ाते क्या हैं, पढ़ाते हैं, किस क्लास में पढ़ते हैं, इन साल में एक बड़े बाले बच्चे गिरहमी पढ़ेगा, एक शठमी में एक पचमी में देखे ये जो योजना है वो सिर्फ मकान बनाने की योजना नहीं है बलकि करीब को आत्मविश्वास देने की योजना है ताकि वो छोटी छोटी समस्याओं जैसे घर, बिजली, पानी, इंधन ये रोज मना की जो जद्दो जहाद है ना, उससे वो बाहर निकल कर अपने काम में, अपने भविश्य के लिए, अपनी प्रगति के लिए अपना पूरा ध्यान लगा सके कड़ी परिश्रम के बाद, जब रात को ठका हुआ वो जब घर पहुँचे तो मेरा गरीब भाई चैन की निंद सो सके और अगले दिन फिर तारो ताजा होकर फिर काम से निकल पड़े मैं समझता हूँ कि गरीबी को पराजित करना है गरीबी से बाहर निकलना है तो गरीब की ताकत बहुत बड़ी ताकत बन जाती है और हमारी कोशिश यही है कि गरीबी से मुक्ति पाने का गरीबी हटाने का सबसे बड़ा रास्ता है गरीब को ताकत बर बनाना और उस रास्ते को हम आगे बढ़ा रहे हैं और गरीब को अपनी लड़ाई लड़ने की जो ताकत मिल रही है उसका परणाम भी नजर आने लगा है तो मैं आपको बहुत सुब कामनाई देता हूँ इस नए घर में बच्चों के शिक्षा दिक्षा बहुत अच्छी हो बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद सब अब मैं ग्वालेयर जिले के भीतरवार चनपत के ग्राम पंचाइद भौरी के हितग्राही शी नरेंध्र नाम देव को मानरी प्रधान मंत्री जी से समवाद के लिए आमंत्रित करता हूँ यह नरेंद्र जी को नरेंद्र का नमस्कार मानली पुझान म Advis Makaji जी नमस्के सबसे पहले हम आपको धनवाद देते हैं हम्हें आवास पदान किछ न लोग हो चस्मा आ गया भई इतना कैसे जल्दी जल्दी चस्मा आ गया हम सिलाई का काम करते हैं महुदा इसलिए हम अच्छा अच्छा सोई धागे के कारण हो गया मानली मुखमंत्री जी को भी गहुत बहुत धन्वा देते हैं देखिए पहले पश्पन में आँखों की कसरत के लिए दादी मां घर में कहती जी चलिए सोई धागा परो करके देखिए तुमाने आँख ठीक एक नहीं है लिकिन आप तो सुई धागे का काम करते हैं और आपकी दोनों की आँखे चश्मा आ गया कईए तो आज आप नए घर में ग्रफ पविश्च कर रहे हैं कि यह कलर कि अथे जीए ने बनाई है अच्छा परीवार में आज पढ़ोस और रॉष्चेन आते ने इस नया मकान मिला है तो क्या लग रहा है सब को कैसा महोल है आज पक्का आवास मिलने से स्रीमान मुझे बहुत राब हुआ है आज मेरी समाज में प्रतिष्ठा बढ़ी है कच्छा मकान होने से मेरी बेटी की सर्प के काड़ने से मिरत्यू हो गई मानने हो घिए कहें में अमकान में nat kalau में स sponsors मगंने मेरी बच्चि-की मिलने से मिरत्यूillar और ज़ोगे जोबिस दिन के अनक्राव में मेरे बेटे की मिलत्यू हो गई हमारे ओपर दुखों का पाहर ट्यू täll थ कुछ समय के बाद सासन के संब्स से मुझे scri Saf 2022 का अबसर मिला आबास के साथ सम्रद परियाबास की 19 योजनाओं के माध्यम से मुझे ओबरने का आबसर मिला माननी महोदय मैं सिलाई का काम जानता हूं कुछ जमीन का भी चुक्रा है मेरे पास एक भैस भी रखता हूं माननी महोदय से जो आप देश की सेवा के लिए समर पर थें चाहे वो 370 हो या तीन तलाक हो या आवाज के माध्यम से गरीब जनता का सहयोग हो तो नरेंद्र जी नरेंद्र जी क्या चुनाबनाव लड़ने का इरादा है क्या नहीं सर नहीं सर तो आप इतनी सारी बाते बोल रहे हो सबसे पहले मापको आशिरवाद देते धन्यवाद जी धन्यवाद जी धन्यवाद हमें हमें माताओं के अशिरवाद हमारी सबसे बड़ी शक्ति है और इसलिए आपने सही कहाई आपके पती जो कह रहे हैं वो गलत कह रहे हैं हर माता का अशिरवाद मेरी बहुत बड़ी पुझी है आपने मेरको उच्छ वला के साथ गेस दीये मेरको किचन मनाई मेरको सोचाल ने भी दिया मेरा आग्रे आपसे निवेदन है बहुत जादा मेरे घर पर अमंत्रित आएं और मेरे आथ की चाय और पुए खाएं और आप अमंत्रित च्वाइकार करने का आप मेरको आ या ना म में जवाब दया चलिए आपका निमंतर मेरी सर आखों पर और मुझे मैं भी इश्वर से प्राथना करूंगा कि आपके हाथ से भोजन प्राप्त करूं और ये मोका मेरे नसीब में आ जाएं मेरे लिए वो सबसे खुशी का दिन होगा हमको भी इतना धन्य होगा कि हमारा जीवन सफल हो जाए आज मेरा साइद मुझे मानी महुद है जो मुझे गम प्रकृति ने दिया मैं समझ नहीं पा रहा हूँ गम बढ़ा था आज मुझे खुशी बढ़ी है वा मुझे बता है कि इस घर के स्विकृति पत्र में आपकी प नहीं स्रीमान मेरे साथ पूर्ण सायोग रहता अच्छा चलिए अच्छा है इस योजना का एक बहुत बड़ा लक्ष हमारी बहनों का सश्रक्ति करन भी है अच्छा यह बताईए कि आप जो कामकाज करते हैं अब पहले घर की तुलना में इस नए घर में आने के कारण आपका जो खुद का कारोबार है उसमें क्या बढ़लावाएगा कि मैंने आजीव का मिसंद से जुका समू का अगठन किया उससे मैंने सिचाइब स्लाई का प्रसिच्चन वी लिया है आज मेरा कारूबार बढ़िया मेरे दालोटी चल रही है उस माध्यम से कितनी वहां कितने लोग हैं जो आपके क्पड़े बनवाने आते हैं किस प्रकार क्पड़ी में कापड़ा बनाता था वैसे केश्टमरों का आज मैं अपने गाओं के बच्चों को अपने बच्चे मानकर गणवेस्वाई के काम कर रहा हूँ महुदए अच्छा उनके गणवेस्वाई बनाते हो जी महोद है वाँ चलिए फिर तो ये बच्चे जब पढ़कर लिख करके बड़े होंगे तो उनको भी उनका अपना जो बच्पन की फोटो देखेंगे तो आपकी याद आएगी मेरी पद्नी भी चिलाई का काम करती है मेरी महोद है करता एक दिन में के तने माना लेते हैं आप एक दिन में आप historic कप्रेً बनाती हैं शर तो आपकी दोनों की कोई ट्रेनिंग कंथे क्या जी कहा किया शच्प अच्छा कि टीन गए उस ट्रेनिंग में आठ दिन ट्रेंदिंग लिए चुकी में इस काम को जानता हूं, मेरा ये पैत्रिक कामास है। चलिए नरंदर जी और अनिता जी आपको बहुत बहुत शुब कामना हैं। आपको प्रधान मंत्री आवास योजना से अपना पक्का घर और आजीव का मिशन से रोजगार का वाउशल दोनों का लाब मिला है। चलिए नरंदर जी मेरी आपको बहुत शुब कामना है। बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। हम भी आपको कोड़ कोड़ धन्यवाद देते हैं। माननी प्रधान मंत्री जी के उद्भदन की प्रतिक्षापुरा मद्यप्रदेश कर रहा है। मेरा उंसे अलरोत। प्रतियों से चर्चा करने का अउसर मिला। आज अपना पक का घर मिला है। अपने सपनों का घर मिला है। अपने बच्चों के भविष्य का एक नया विश्वास आपके मन में पैदा हुआ है। अब मद्यप्रदेश के पौने दो लाक ऐसे परिवार जो आज अपने घर में प्रवेश कर रहे हैं। जिनका ग्रह प्रवेश हो रहा है। उन सभी को मैं आज बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, शुपकामनाई देता हूँ, ये सभी साथी टकनोलोजी के किसी न किसी माध्यम से पौरे मद्यप्रदेश में इस कारकम से जुड़े हैं। आज आप देश के उन सभा दो करोड परिवारों में सामिल हो गए हैं, जिने बीते छे वर्सों में अपना घर मिला है। जो अब किराय के नहीं, जुग्यों में नहीं, कच्चे मकान में नहीं, अपने घर में रह रहे हैं, पक्के घर में रह रहे हैं। साथियों, इस बार आप सभी की दिवाली, आप सभी के त्योहारों की खुशियां जुरूर कुछ जादा ही होगी, कोरोना काल ही के कारण, और अगर यह स्थिति न होती, तो आज आपके जीवन की इतनी बड़ी खुशी में शाविल होने के लिए, कि आपके घर का एक सदस्य, ऐसा ही आपका प्रधान सेवक, आज मुझे प्रदेश में होता, आपके बीच होता, और आपके इस आनंद उत्सों में भागिदार होता, लेकिन कोरोना की जो स्थिति है उसके कारण मुझे दूर से ही आज आप सब के दर्शन का आउसर मिल रहा है, आज के इस समारम में मुझे प्रदेश की गवणर सिमति आनंद इबेन, राज्य के मुख्यमंत्री भाई सिवराज जी, केंदर में मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी नरजद सी जी, मेरे साथी भाई जोति रादित्य जी, मध्य प्रदेश के मंत्री गण के सदश्य, साउसत और विधायक गण, ग्राम पंचायतों के प्रतिनिदी गण, और मध्य प्रदेश के गाउं गाउं से जुड़े, सभी मेरे प्यारे भाई और भेहनों, आज मध्य प्रदेश में सामोही ग्रह प्रवेश्काय समारो, पोने दो लाग गरीब परिवारों के लिए तो, अपने जीवन का यादगार पल है ही, देश के हर बेघर को, अपना पक्का घर देने के लिए भी, एक बड़ा कदम है, आज का ये कारकम, मध्य प्रदेश सहीत, देश के सभी बेघर साथियों को, एक विश्वाद देने वाला भी पल है, जिनका अब तक घर नहीं, एक दिन उनका भी घर बनेगा, उनका भी सपना पूरा होगा, साथियों, आज का ये दिन, करोडों देश वासियों के उस विश्वास को भी मजबूत करता है, कि सही नियत से बनाई गई सरकारी योजनाएं, साकार भी होती हैं, और उनके लाभार्थियों तक पहुंचती भी है, जिन साथियों को आज अपना घर मिला है, जिन से मेरी बाचित हुई है, और जिनको मैं स्क्रीन पर देख पा रहा हूँ, उनके भीतर के संतोष, उनके आत्मविश्वास को मैं अनुभव कर सकता हूँ। मैं आप सभी साथियों से यही कहूंगा, कि यह घर आपके बहतर भविश्व का नया आधार है। यहां से आप अपने नए जीवन की नई शुरुवात किजिए, अपने बच्चों को, अपने परिवार को अब आप नई उचाईयों पर ले कर जाईए। आप आगे बढ़ेंगे तो देश भी आगे बढ़ेगा। साथियों, कोरोना के काल में तमाम रुकावटों के बीच भी देश भर में प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट अठारा लाग गणों का काम पुरा किया गया है। उसमें एक लाग पच्चता हजार घर अकेले मद्द परदेश में ही पूरे किये गए हैं। इस दोरां जिस गती से काम हुआ है, वो भी अपने आप में एक रिकार्ड है। सामान्य तोर पर प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट एक घर बनाने में आउस्तन सवा सो दिन, एक सो पचीस दिन का समय लगता है। लेकिन अब जो मैं बताने जा रहा हूँ, वो देश के लिए हमारे मिडिया के साथियों के लिए भी ये बहुत सकारात्मक ख़बर है। कोरोना के इस काल में पी एम आवास योजना के तहट घरों को बनाने में सवा सो दिन नहीं, सिरफ पैतालिस से साथ दिन में ही बना कर तयार कर दिया गया है। आपदा को अवसर में बदलने का ये बहुती उत्तम मुदान है। आप सोचेंगे कि ये कैसे संबभ हुआ। पहले सवासो दिन, अब चालिस से सार दिन के बीच में कैसे हुआ। साथियों, इस तेजी में बहुत बड़ा योगदान रहा, शहरों से जो हमारे स्रमिक भाईबेन लोटे हैं। उनके पास गुनर भी था, इच्छा शक्ती भी थी, और वो इसमें जुड़ गए। और इसके कारण ये परणाम मिला है। हमारे इन साथियों ने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगार अभियान का पूरा लाब उठाते हुए, अपने परिवार को संभाला और साथ साथ अपने गरीब भाई बहनों के लिए घर भी तैयार करके दे दिये। मुझे संतोस है कि पीएम गरीब कल्यान अभियान से मद्द्प्रदेश सहीत देश के अनेक राज्यों में करीब करीब 23,000 करोड रुपिये के काम पूरे किये जा चुके हैं। इस अभियान के तहट गाउं गाउं में गरीबों के लिए गरतों बनी रहे हैं। हर गर जल पहुंचाने का काम हो, आंगनवाडी और पंचायत के भवनों का निर्माण हो, पशुओं के लिए शेड बनाना हो, तालाब और कुए बनाना हो, ग्रामीन सडकों का काम हो, गाउं के विकास से जुड़े ऐसे अनेक काम तेजी से किये गए हैं। इससे दो फाइदे हुए हैं, एक तो सहरों से गाउं लोटे लाखों स्रमिक साथियों को रोजगार उपलब्द हुआ है, और दूसरा, इट, सिमेंट, रेट और निर्माण से जुड़े दूसरे सामान का व्यापार कारोबार करते हैं, उनकी भी बिक्री हुई हैं। एक प्रकार से प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान इस मुश्किल समय में गाउं की अर्थववस्ता का भी बहुत बड़ा सहारा बन करके उभरा है। इसे बहुत बड़ी ताकत प्रधान मंत्री आवास योजना के तहत हो रहे कारियों से मिल रही है। साथियों, मुझसे कई बार लोग पुछते हैं कि आखिर गरतों देश में पहले भी बनते थे, सरकार की योजनाओं के तहत बनते थे, फिर आपने बड़लाओं क्या किया। ये सही हैं कि गरीबों के लिए घर बनाने के लिए देश में दसकों पहले से योजनाओं चली आ रही हैं। बलकि आज़ादी के बाद के पहले दसक से ही सामुहिक विकास कारकम के तहत ये काम शुरू हो गया था। फिर हर 10-15 साल में इस प्रकार की योजनाओं में कुछ जुड़ता गया, नाम बदलते गये। लेकिन करोडों गरीवों को जो घर देने का लक्स था, जो एक गरिमा पुर्ण जीवन देने का लक्स था, वो कभी पुरा ही नहीं हो गया। कारण ये था कि पहले जो योजनाओं बनी थी, उनमें सरकार हावी थी, सरकार का दखल बहुत जादा था, उन योजनाओं में मकान से जुड़ी हर चीज का फैसला, सरकार और वो भी दिल्ली से होता था, जिसको उस गर में रहना था, उसको कोई पूस्ता ही नहीं था। अब जैसे शहरों की ही तरजपर, आदिवासी क्षित्रों में ही कॉलोनी सिस्टम थोपने की कोशिश होती थी, शहरों जैसे मकान बनाने की ही कोशिश होती थी, जबकि हमारे आदिवासी भाई बेहनों का रहन सेन, शहर के रहन सेन से बिलकुल अलग होता है, उनकी जरूरत अलग होती है। इसलिए सरकार के बनाए घरों में उनको वो अपना पन कभी नहीं लगता था। इतना ही नहीं पहले की योजनाओं में पारदर्शिता की भीभारी कमी थी। कहीं तरह की गरबढ़िया भी होती थी। मैं उनके विस्तार में नहीं जाना चाहता। इसलिए उन घरों की क्वालिटी भी बहुत खराब होती थी। उपर से बिजली, पानी जैसी मुल्ग जरूरतों के लिए लाभारती को सरकारी दफ्तरों के चक्र अलग से काटने पड़ते थी। इन सबका नतीजा ये होता था कि उन योजनाओं के तहट जो गर बनते भी थे। उनमें जल्दी लोग सिफ्ट ही नहीं होते थे। उनमें गरभ अवेशे नहीं हो पाता था। साथियों, 2014 में हमने जब से कार्य समभाला इन पुराने अनुभवों का अध्यन करके पहले पुरानी योजना में सुधार किया गया। और फिर प्रधान मंत्री आवास योजना के रुप में बिलकुल नई सोच के साथ योजना लागू की गई। कि सरकार को लोगों के पास जाना होता है, खोजना होता है और सुधा देनी होती है। अब किसी की इच्छा के अनुसार, लिष्ट में नाम न जोडा जा सकता है न गटाया जा सकता है। चयन से लेकर के निर्मान तक वैज्ञानिक और पारदर्सी तरीका अपनाया जा रहा है। इतना ही नहीं, मट्रियल से लेकर के निर्मान तक स्थानी अस्तर पर उपलब्द और उप्योग होने वाले सामानों को भी प्रात्विक्ता दी जा रही है। गर के डिजाइन भी स्थानी जरूरतों और निर्मान तक स्थानी के मताभी की तैयार और श्विकार किये जा रहे हैं। अब पूरी पारदर्सीता के साथ गर बनाने के हर चरण की पूरी मोनिटरिंग के साथ लाभारती खुद अपना घर बनाता है। जैसे जैसे गर बनाता जाता है, वैसे वैसे घर की किस्त भी उनके खाते में जमा होती जाती है। अब अगर कोई बेहिमानी करके भी कुछ कोशिच करता है, तो इसमें पकड़े जाने के लिए अनेक रास्ते भी बनाए गए है। साथियों, प्रधान मंत्री आवास योजना की एक बहुत बड़ी विशेस्ता है उसका इंद्रधनूशी स्वरूप। की घर के साथ साथ सवचालय भी मिल रहा है, उजवला का गैस कनेक्शन भी मिल रहा है, सवभाग्य योजना का बिजली कनेक्शन, उजाला का LED बल्ब, पानी का कनेक्शन, सब कुछ घर के साथ ही मिल रहा है। यानि PM आवास योजना के आधार पर ही अनेक योजनाओं का लाभ लाभार्ति को सीधे मिले ये देखा जा रहा है मैं सिवराज जी की सरकार को फिर बढ़ाई दूँगा कि उन्होंने इसको विस्तार देते हुए PM आवास योजना के साथ 27 योजनाओं को जोड़ा है साथियों प्रधान मंत्री आवास योजना हो या स्वच्च भारत अभियान के तहद बनने वाले सौचाले हो इन से गरीब को सुविधा तो मिली रही हैं बलकि ये रोजगार और ससक्ति करण का भी ये बड़ा अमाध्यम है विशेश तोर पर हमारी ग्रामिन बहनों के जीवन को बदलने में भी ये योजना एहम भूमी का निभा रही है PM आवास योजना केता है बन रहे घर की रजिस्ट्री जादातर या तो सिर्फ महिला के नाम पर हो रही है या फिर साजी हो रहे है वही आज गावों में बड़ी मात्रा में रानी मिस्त्री या महिला राज मिस्त्री के लिए काम के नए अवसर बन रहे है अकेले मद्ध प्रदेश में ही पचास हजार से ज़ादा राज मिस्तरियों को प्रस्क्षित किया गया है और इस में से नव हजार रानी मिस्तरी हैं इस से हमारी बहनों की आई और आत्मेविश्वास दोनों में बढ़ोतरी हो रही है साथियों जब गरीब की गाउं की आय और आत्मि विस्वास बढ़ता है तो आत्म निर्भर भारत बनाने का हमारा संकल पर भी मजबूत होता है इस आत्मे विश्वास को मजबूत करने के लिए गाउं में हर प्रकार का आधुनिक इंफास्रक्टर विख्षित किया जा रहा है 2019 के पहले पांच वर्ष सवचालय, गैस, बिजली, सड़क ऐसी बेसिक सुविधाओं को गाउं तक पहुँचाने का काम किया गया अब इन मुल्ग सुविधाओं के साथ साथ आधुनिक सुविधाओं से भी गाउं को मजबूत किया जा रहा है इसी पंदरा अगस को लाल के लिए से मैंने कहा था कि आने वाले एक हजार दिनों में देश के करीब छे लाग गाउं में अप्टिकल फाइबर बिछाने का काम पूरा किया जाएगा पहले देश की धाई लाग पंचायों तक फाइबर पहुँचाने का लक्ष रखा गया था अब इसको पंचायत से आगे बढ़ा कर गाउं गाउं तक पहुँचाने का संकल पली आ गया है इस कौरोना काल में भी प्रधान मंत्री गरीब कल्या रोजगान अभ्यान के तहट ये काम तेजी से चला है सिरफ कुछ हपतों में ही देश के 116 जिलों में 5000 किलोमेटर से जादा का आप्टिकल फाइबर बिछाया जा चुका है जिससे साड़े 1200 से जादा ग्राम पंचायतों में करीब 15,000 वाइफाई होट स्पोर्ट और लगबग 19,000 अप्टिकल फाइबर कनेक्शन दिये गये है यहां मद्रप्रदेश के भी चुने हुए जिलों में 1300 किलोमेटर से जादा अप्टिकल फाइबर बिछाया गया है और मैं फिर याद दिलाऊँगा यह सारा काम कोरोना काल में ही हुआ है इतने बड़े संकट के बीच हुआ है जैसे ही गाउं गाउं में अप्टिकल फाइबर पहुचेगा तो इससे नेटवर्क की समस्या भी कम हो जाएगी जब गाउं में भी जगए जगए बहतर और तेज इंटरनेट आएगा जगए जगए वाइफाई होट स्पोर्ट बनेंगे तो गाउं के बच्चों को पढ़ाई और युवाओं को कमाई के बहतर आउसर मिलेंगे यानि गाउं अब वाइफाई के ही होट स्पोर्ट चे नहीं जुड़ेंगे बलकि आदूनिक गतिविद्यों के व्यापार कारोबार के भी होट स्पोर्ट बनेंगे साथियों आज सरकार की हर सेवा हर सुविदा ऑनलाइन की गई है ताकि लाब भी तेजी से मिले करप्शन भी ना हो और गाउं के लोगों को छोटे छोटे काम के लिए भी शहर की तरफ न भागना पड़े मुझे विश्वास है कि गाउं गाउं ऑप्टिकल फाइबर पहुँचने से इन सेवाओं और सुविदाओं में भी और तेजी आएगी अब जब आप अपने नए गर में रहेंगे तो डिजिटल भारत अभ्यान आपका जीवन और आसान बनाएगा गाउं और गरीब को ससक्त करने का यह अभ्यान अब और तेज होगा इसी विश्वास के साथ आप सभी साथियों को अपने खुद के पक्के घर के लिए फिर से अनंत शुब कामनाय देता हूँ लेकिन याद रखिये और ये बात बार बार मैं कहता हूँ जरूर याद रखिये मुझे विश्वास है आप याद रखेंगे इतना ही नहीं मेरी बात मानेंगे भी देखिये जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं याद रहेगा जब तक दवाई नहीं तब तक धिलाई नहीं दो गज की दूरी मास्क है जरूरी इस मंत्र को भूलना नहीं है आपका स्वास उत्तम रहे इसी कामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद और सब को बहुत बहुत शुब कामना है